फ्रेंड्स मेरा ये जो वीडियो है यूपी ट्रपिल ऐसी की जो वीडियो की परिच्छा उससे संबंदित है और इस वीडियो में आपसे तीन चाल विशों पर बात करूँगा पहला जो टॉपिक है वो ये है कि आयोग ने जो आंसर की जारी की है उस पर पृतियोगियों ने कई प्रश्णों पर आपतियां दर्ज कराई हैं और इन आपतियों के दर्ज कराने करण अब इसका प्रभाव कटाफ पर भी पड़ेगा इससे पहले कि मैं कटाफ पर बात करूँ कि आप क्या प्रभावित हो सकता है यदि वो डिलीट किये जाएंगे तो कटाफ पर उसका क पत्तियां दर्च कराई गई है इस आपजेक्शन का पत्तियों का एक लेग जो है वो समाचार पत्रों में प्रिकाशित हुआ है मैं उसी के माद्धम से आप तक उन प्रश्णों को पहुचाने का प्रयास कर रहा हूँ जैसा कि सिरीज बी एफ है उसमें कोशन नमबर थार्ड संग्या है इसमें आयोग ने अपना आंसर जो डी माना है लेकिन प्रतियोग्यों ने इस प्रश्ण पर भी आपत्ति जो है दर्च कराई है और इसी विकार सिरीज एडी में जो कोशन नमबर चार है कि अध्याश में कौन उपसर्ग है इस पर आपत्ति दर्च कराई गई है एडी सिरीज में ही जिन्दगी में कौन सा प्रत है इस पर आपत्ति है कुल मिलाकर करके पांच प्रश्ण है कई प्रश्ण और भी है जिन पर आपत्ति दर्च की जाएगी ऐसा मेरा मानना है फ्रेंड्स मैं आपको इन प्रश्णों से संबंदित एक बात इस प्रश्ट कर कि जो हिंदी के विशेशग टीचर हैं उनके प्रश्ण जो हिंदी के हैं जिन पर आपत्ति दर्च की गई है या तो यह डिलीट किये जाएंगे या इनके अंक सभी प्रतियोगियों को समान दरूप से मिलेंगे फ्रेंड्स जहां तक कटाफ पर इन गलत प्रश्णों का प् आपने कमेंड के माध्यम से उन्होंने मेरी आलोशना करी है कई लोगों ने मेरे साथ आप बड़े सुन्दर शब्दों का प्रियोग किया है लेकिन फ्रेंड्स आप मैं आप से कह सकता हूं कि जो मैंने कटाफ उसमें प्रिडिट किया था जर्नल कटाइगरी के लिए आपक की रेंज बताई थी और कोशन में एटी वन टू एटी फोर था से के लिए सेवेंटी सिस कोशन टू एटी कोशन मैंने बताये थे और कुल मिलाकर के जो इस्थिती अब बन नहीं है अगर हम उस पाइंट आफी से देखें तो अब एक सो बीस प्रश्ट सही करने वाले जिन अब उन सब को इस बात का बहुत अच्छा अनुभा हो गया है कि कटाफ बहुत नीचे जा रही है और उन सब के प्रश्ट खुज जो है एटी से एटी फाइव के बीच में आ गये हैं क्योंकि कटाफ जो था ये नीचे आना ही था उसका सबसे वड़ा रीजन ये था कि अप में पहली बार कटाफ था सुरी पहली बार निगेटिव मार्किंग थी और ये निगेटिव मार्किंग जो है वन बाई टू की थी जिसका जिसका बहुत घातक प्रभाव पड़ा है पूरे कटाफ पर और फ्रेंट्स मेरा अब भी ये मानना है कि जो मैंने वीडियो से रेले को इसमें कंसीडर कर लें तब भी ये कटाफ जो मैंने मोटे तोर पर बताया था वही रहेगा बलके अब मेरा अपना ये जो अनुमान है वो एक या दो अंग और कम हो जाएगा आप मेरे पुराने वाले वीडियो को देख सकते हैं उसमें मैंने सभी वर्गों के जुड़े सिक्स तक भी हो सकता है और ये टोटल प्रोजेक्शन है प्रिडिक्शन है बेस्ड़ान एक्सपीरियंस है पेपर का जो स्टेंडर रहा है उस पर हम बात कर सकते हैं आप रिजिनिंग के पेपर को देखें कितना वह तफ से अधिक लैंथी था कई लोग पूरे-पूरे प्र कोशन था जहां पर अधिक्तम प्रशन किये जा सकते थे और लोगों ने अधिक्तम प्रशन हिंदी में किये लेकिन अब वहां पर पांच प्रशन जो है अब तक दर्ज की जा चुकी आपती और ऐसी कंडिशन में या तो मार्क कटेंगे या वो मार्क जो है सभी को समान रू यह आप बहुत ध्यान से सुनें, यह बहुत important बात है कि अगर यह हिंदी के जो questions हैं, जिन पर आपतियां दर्ज कराई जा रही हैं, अगर यह हिंदी के प्रशन delete कर दिये जाएंगे, इनके marks सभी को नहीं मिलेंगे, तो इस situation में हिंदी का जो role है, वो cut-off deciding में थोड़ा कम हो जाएगा, और ऐसी condition में cut-off जो है, और नीचे जाने की संभावना होगी, और अगर cut-off हिंदी की जो अंक हैं, वो cut-off में, यानि वो merit में जोड़े जाएंगे, तो उस situation में आप मान सकते हैं, जो मैंने cut-off का वीडियो पहले बनाया था, cut-off उसी range के अंदर रहेगा, cut-off उस